हलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आप सभी का स्वागत है मेरे जैनल स्वाथ की कड़ाही में फ्रेंज तो आज हम परसाद बनाने वाले हैं भोग के लिए तो कम समय में और कम सामान से हमने भोग बनाया है तो चलिए यहाँ पर हमने एक कटोरी सूजी लिए उसे जो है हम बिना घी डाले इसी तरह कच्चा पन चला जाए और इसे हम रोस्ट कर लेंगे तो इसे लगातार चलाते रहें जिससे की यह जले नहीं नहीं तो यह जो है तली में जल जाएगी तो इसे लगातार चलाते रहें और धीमी गैस पर ही ही से जो है भून ले तो यह देखो भूनकर त तो इसे जो है हमालग निकाल लेंगे एक पर्थन में तो यहां पर जो है हमने दूद लिया है दूद में सूजी को हम डाल देंगे तो इस तरीके से सूजी हमारी पूल जाएगी तो लड्डु हमारी काफी दानेदार बनकर तयार होंगे सारी सूजी को दूर में हमने मिक्स कर दिया है और पांच मिनिट के लिए हम इसे ढख कर छोड़ देंगे तो दूर जो था सारा सूजी ने जो है सोख लिया है चलिए इसे हम ढख देते हैं तो पांच मिनिट बाद हम देखेंगे यह देखिए सूजी जो है फूल गई है काफी इस तरीके की फूल कर काफी सिट हो गई है तो गैस जलाएंगे और हम एक बरतन रख देंगे जैसे की कडाही और कडाही में डालेंगे घी और गी अच्छे से जो है गरम हो जाने देंगे जब गहिमार अच्छे से गरम हो जाएगा फिर हम जो सूजी दूद में भी गई थे उसे डाल देंगे तो गी में जो है में सारी सूजी जो है डाल दी है इसे जो है फिर से हमें हलका सा भूनना है जिसे की इसके दाने दाने जो है वो अलग हो जाएं तो फ्रेंज इसे लगातार चलाते रहेंगे और यह थोड़ी ही देर में जो है दाने दाने अलग हो जाएंगे काफी दाने दार सूजी जो है हमारी तैयार हो जाएगी और इसे बनाना काफी आसान है तो एक बार आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें तो यह देखिए प्रेंज कितना जो है अच्छा सूजी हमारी बनकर टैयार हुई है इसे हमें थोड़ी देर और इसी तरह चलाते हुए भून लेना है तो जी हमारी काफी फूल गई थी तो वो अच्छे से जो है पक चुकी है क्योंकि दूद हमारा हलका गुनगुना था इसलिए तो इसे जो है हमने इस तरीके से बना कर त्यार कर लिया है अब इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई जो है इलाजी हरी वाली इलाजी खुस्बू के लिए इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और यह काफी मज़ेदार रिस्पी है तो चलिए गए इसको कर देंगे बंद और यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें चीनी तो यहाँ पर पिसी हुई चीनी है तो मीठा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कमया ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो और इसे हम मिक्स कर देंगे तो यहाँ पर खड़ी चीनी नहीं डालनी है पिसकर ही डालना है और चीनी को अच्छे से जो है मिक्स करें तो चीनी को जो है हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है तो चलिए इसके हम दो भाग कर लेते हैं तो इसे हमने जो अलग निकाल कर रखा है इस सूजी को इसमें हम थोड़ा सा कलर डालते हैं तो यह औरंज कलर है और यह फूड कलर है जो हर मिठाई में पड़ता है वही तो इसे हम मिक्स कर देंगे सूजी के साथ में तो यहां पर जो है सूजी में जिस सूजी में हमने कलर मिलाया था उसके जो है लड़ू हमने बना कर टैयार कर लिये हैं इस तरीके से और जो दूसरी वाली सूजी थी जिसमें कलर नहीं पड़ा था तो उससे जो है हाथों से इस तरीके से हम चप्टा कर लेंगे और बीच में पीला वाला लड़ू रख देंगे और बंद कर देंगे इस तरीके से हाथों से दबाते हुए और यह हमारी परफेक्टल डूबन कर टैयार है सुजी के तो इसी तरह सारे बना कर लेंगे कर लेंगे चलिए आपको काट कर दिखाते हैं कि यह देखिए परेंस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जेर कमेंट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आज का परसाद हमारा बनकर टैयार है राम जी का तो घर में रखे कुछी सामान से जो है बनकर टैयार हो गया है इसी तरीके से आप भी तैयार कर सकते हैं कि यहां पर थोड़ा हमने फूड कलर लिया है इसमें हम दूड डाल देंगे तो हमारे पास केसर नहीं था तो यहां पर जो है हमने नारियल क्या लिया है बुरादा छील लिया था उसे जो है कलर लेंगे इस तरीके से तो थोड़ा थोड़ा जो है इस पे रख देंगे देखने में सुन्दर लगेगा तो सारे पर जो है एक एक लच्छा रख दें इस तरीके से लग रहा है ना कुछ सूरत पर साथ हमारा फ्रेंस वीडियो अच्छा लगया हो तो लाइक शेयर कमेंट चैनल को सुस्क्राइब करना ना भूलना